Hello friends, welcome to my channel Madhu's kitchen में। फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ बिना फ्राई करे सुपर टेस्टी fish curry बनाने का एकदम नया, अलग और आसान तरीका शेयर कर रही हूँ, जो आपको बहुत पसंद आएगा। तो इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ये साढ़े सात सौ ग्राम रोहू Fish ली है। आप यहाँ पर कोई भी Fish ले सकते हैं और उसको देखिएगा हमने इस तरीके से पीसेस में कट करवा लिया है और इनको अच्छे से क्लीन एंड वॉश कर लिया है। तो चलिए सबसे पहले अब इसके लिए एक मसाला तैयार करेंगे। एक मिक्सर जार में हमने यहाँ पर ये तीन मीडियम साइज को मोटा मोटा काट कर डाल दिया है। दस से बारह लहसुन की कलियां डालेंगे, एक इंच अदरक का टुकड़ा डालेंगे, आधा चम्मच जीरा डालेंगे, आधा चम्मच साबुत काली मिर्च डालेंगे, चार लौंग डालेंगे और एक चम्मच भरकर हम यहाँ पर सरसों के दाने डालेंगे। तो मैं यहाँ पर काली वाली सरसों का यूज कर रही हूँ, आप चाहें तो पीली वाली सरसों भी ले सकते हैं, लेकिन सरसों हमें मोटी ही लेनी है। और अब थोड़ा सा पानी डालकर हमें इनका एक फाइन पेस्ट बनाना है। तो चलिए पेस्ट बना लेते हैं। और यहाँ पर देखिएगा हमने सभी चीज़ों का एक पेस्ट बनाकर तैयार कर लिया है और ये देखिएगा कितना फाइन पेस्ट बनकर तैयार हुआ है। तो चलिए चलते हैं अब नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। गैस पर एक कढ़ाई रख लेंगे और उसमें तीन बड़े चम्मच सरसों का तेल डालकर उसको अच्छे से गर्म कर लेंगे। और तेल जब अच्छे से गर्म हो जाएगा तो उसमें एक चम्मच जीरा डालेंगे, थोड़ा सा हींग डालेंगे। हींग डालने से fish curry में बहुत ही अच्छा सा एक फ्लेवर आएगा और ये डाइजेशन के लिए भी बहुत ही अच्छा होता है। और दो तेज पत्ता डालेंगे और अब सभी मसालों को हम हल्का सा भूनेंगे। और मसाले भी अब अच्छे से भुन गए हैं तो इस टाइम पर हम इसमें प्याज वाला पेस्ट डाल देंगे। और अब मीडियम फ्लेम पर हम प्याज के पेस्ट को देखिएगा इस तरीके से मिक्स करते हुए बहुत ही अच्छी तरीके से भूनेंगे। प्याज के पेस्ट को और मसालों को हमें बहुत ही अच्छी तरीके से भूनना है। हमारी fish curry में बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा जब इसमें प्याज और सभी मसाले बहुत ही अच्छी तरीके से भुने होंगे। तो यहाँ पर देखिएगा जब हम प्याज को तेल के अंदर डालते हैं तो शुरू में जो है इसमें से छींटे निकलते हैं। तो पहले हम इसको देखिएगा गैस की फ्लेम लो कर कर इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और उसके बाद हम कढ़ाई को ढककर इसको मीडियम टू लो फ्लेम पर भूनेंगे और बीच-बीच में चलाते भी रहेंगे। और अब देखिएगा प्याज को भूनते हुए लगभग 10 मिनट हो गए हैं और हमने इसको मीडियम टू लो फ्लेम पर भुना है और प्याज हमारी बहुत ही अच्छी तरीके से भुन गई है। प्याज में एक बहुत ही अच्छा सा गोल्डन कलर आ गया है। तो इस टाइम पर हम इसमें कुछ सूखे मसाले डालेंगे। सबसे पहले हम इसमें आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, एक चम्मच भरकर कश्मीरी लाल मिर्च डालेंगे, इससे कलर बहुत ही अच्छा आता है और ये तीखी कम होती है। आधा चम्मच तीखा वाला लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे, आधा चम्मच जीरा पाउडर डालेंगे, आधा चम्मच गरम मसाला डालेंगे और सभी मसालों को प्याज के साथ अच्छे से मिक्स करते हुए हम दो मिनट के लिए भूनेंगे। मसाले को भूनते हुए लगभग दो मिनट हो गए हैं तो इनको और अच्छे से भूनने के लिए हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे, क्योंकि जितनी अच्छी तरीके से हमारे मसाले भुनेंगे ना उतनी ही ज़्यादा टेस्टी हमारी fish curry बनकर तैयार होगी। तो देखिएगा मसाले भी अब अच्छे से मिक्स हो गए हैं। तो अभी हम मसालों को ढक देंगे और लगभग पाँच से दस मिनट के लिए हम इनको बिल्कुल लो फ्लेम पर भूनेंगे और बीच-बीच में देखिएगा ढक्कन हटाकर हम इनको चलाते भी रहेंगे, वरना मसाले नीचे लग सकते हैं।
और अब देखिएगा मसालों को भूनते हुए लगभग 10 मिनट हो गए हैं और मसाले हमारे बहुत ही अच्छी तरीके से भुन गए हैं। मसालों ने पूरी तरीके से ऑयल को सेपरेट कर दिया है। इसका मतलब है कि हमारे मसाले जो हैं बहुत ही अच्छी तरीके से भुन गए हैं। तो इस टाइम पर हम इसमें डालेंगे टमाटर का पेस्ट। तो यहाँ पर हमने एक मीडियम साइज़ के टमाटर का पेस्ट बना लिया था, आप ग्रेट कर कर भी डाल सकते। और अब टमाटर के पेस्ट को भी मसालों के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे और टमाटर के पेस्ट को भी हमें यहाँ पर बहुत ही अच्छी तरीके से भूनना है, जब तक कि टमाटर का जो कच्चापन है वो ना निकल जाए, जब तक हम टमाटर के पेस्ट को मसालों के साथ भूनेंगे। तो टमाटर डाल दिया है, तो अब इसमें हम नमक भी डाल देंगे। तो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही इसमें नमक डालिएगा। मैं वन एंड हाफ स्पून इसमें नमक डाल रही हूँ। एक बार अच्छे से मिक्स करेंगे और कढ़ाई को ढकेंगे और लगभग पाँच से छः मिनट के लिए हम लो टू मीडियम फ्लेम पर सभी मसालों को भूनेंगे। तो चलिए मसालों को ढक देते हैं और इनको पाँच मिनट के लिए भून लेंगे। और पाँच मिनट के बाद देखिएगा ढक्कन हटाकर देखते हैं और मसाले देखिएगा हमारे यहाँ पर बहुत ही अच्छी तरीके से भून गए हैं। हमने जो इसमें टमाटर डाला था वो भी बहुत ही अच्छी तरीके से भुन गया है। तो इस टाइम पर हम इसमें Fish डाल देंगे। और अब देखिएगा हल्के हाथों से हम Fish को इस तरीके से चलाते हुए मसाले के साथ लगभग दो से तीन मिनट के लिए भूनेंगे। तो Fish को हमें हल्के हाथों से ही चलाना है, ज़्यादा तेज़ इनको नहीं चलाएंगे क्योंकि Fish बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होती है, तो इसलिए इनको हल्के हाथों से ही हमें चलाना है और दो से तीन मिनट के लिए हम अभी इसी स्टेज पर भूनेंगे। फ्रेंड्स, जब हम इस तरीके से मसालों के साथ Fish को भूनेंगे ना तो बहुत ही अच्छा इसमें टेस्ट आएगा और इनके अंदर जो एक स्मेल आती है ना कच्चेपन की, वो भी नहीं आएगी और हमारी fish curry बहुत ही ज़्यादा सुपर टेस्टी बनकर तैयार होगी। तो देखिएगा Fish को भूनते हुए भी लगभग दो मिनट हो गए हैं। तो अब हम इसमें पानी डालेंगे। तो मैं यहाँ पर इसमें लगभग डेढ़ गिलास पानी डाल रही हूँ। पानी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं, जितनी ग्रेवी आप रखना चाहें उतना ही आप इसमें पानी रख सकते हैं। और अब ग्रेवी को देखिएगा इस तरीके से हल्के हाथों से चलाते हुए एक बार machhali के साथ अच्छे से मिक्स कर देंगे। और अब फिर से हम कढ़ाई का ढक्कन लगा देंगे और लो टू मीडियम फ्लेम पर हम machhali को लगभग आठ से दस मिनट तक पकने देंगे। machhali को बनने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, ये बहुत ही जल्दी पककर तैयार हो जाती है। और दस मिनट के बाद ये देखिएगा हमने इसका ढक्कन हटाया है और हमारी जो fish curry है बनकर एकदम रेडी है। बहुत ही अच्छा इसमें कलर आया है, एकदम सुपर टेस्टी हमारी fish curry बनकर तैयार हुई है। फ्रेंड्स, जब आप इस तरीके से fish curry बनाएंगे ना तो इसे आप रोटी के साथ, चावल के साथ, किसी भी चीज़ के साथ ले सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होती है। और ये देखिएगा हमारे जो machhali के पीस हैं वो भी बिल्कुल नहीं टूटे हैं। बहुत ही टेस्टी हमारी और बहुत ही बढ़िया fish curry बनकर तैयार हुई है। एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी। तो चलिए ऊपर से डाल देते हैं इसमें फ्रेश कटा हरा धनिया। इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है fish curry में, तो आप ज़रूर डालिएगा। हरे धनिए को भी एक बार हम ग्रेवी के साथ अच्छे से मिक्स कर देंगे और गैस की फ्लेम को अब ऑफ कर देंगे और इसको दो मिनट के लिए रख देंगे सेट होने के लिए।
और इसके बाद हम इसको सर्व करेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी आज की बनाई fish curry थोड़ी सी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। और जो चैनल पर पहली बार आए हैं वो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। साथ में बेल आइकन का बटन प्रेस करना ना भूलें, जिससे कि मेरी आने वाली सभी वीडियोज़ का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। Thank you.